हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Padho India पर। आज इस वीडियो में हम करेंगे कक्षा तीन की सप्ताह अट्ठाईस की सामाजिक अध्ययन की वर्कशीट और इसमें हम करेंगे पाठ हमारे त्योहार के प्रश्नोत्तर। चलिए शुरू करते हैं इस वर्कशीट को हल करना। प्रश्न नंबर एक में रिक्त स्थानों को भरना है। क, गुरु गोविंद सिंह जी ने खालसा पंथ की शुरुआत की थी। ख, बुद्ध और महावीर जयंतियाँ प्रेम, भाईचारे, सत्य, अहिंसा का संदेश देती हैं। ग, ईद भाईचारे का संदेश देती है। घ, फूल वालों की सैर वाले दिन बख्तियार काकी की दरगाह पर फूलों की चादर और योग माया मंदिर में पंखे चढ़ाए जाते हैं। ण, दशहरा त्योहार बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। प्रश्न दो में देखिए, सही वाक्य के सामने सही का निशान तथा गलत वाक्य के सामने गलत का निशान लगाना है। क, सर्दी के दिनों में रक्षाबंधन का त्योहार आता है, यह वाक्य गलत है। ख, दिवाली के बाद गुरु नानक देव जी का जन्मदिन गुरु पर्व आता है, यह वाक्य सही है। ग, क्रिसमस डे ईसा मसीह का जन्मदिन है, यह सही वाक्य है। घ, मार्च के महीने में बाजारों में प्राकृतिक रंगों के गुलाल के पैकेट मिलते हैं, यह वाक्य सही है। ण, ईद उल फितर को मीठी ईद के नाम से भी जाना जाता है, यह वाक्य सही है। प्रश्न तीन देखिए, रामलीला किस त्योहार के समय आयोजित की जाती है? इस त्योहार के बारे में तीन वाक्य लिखिए। प्यारे बच्चों, रामलीला दशहरे के समय आयोजित की जाती है। अब इसके त्योहार के बारे में हम तीन वाक्य लिखते हैं। इस दिन रावण पर भगवान राम की जीत की खुशी मनाते हैं। रावण, मेघनाद और कुंभकर्ण के पुतले बनाकर जलाए जाते हैं। यह बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। प्रश्न चार, गुरु पर्व कब मनाया जाता है? इस त्योहार का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। बच्चों, गुरु पर्व दिवाली के बाद मनाया जाता है। यह कार्तिक मास की पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। पूर्णिमा का मतलब होता है जिस दिन चांद पूरा होता है। यह गुरु नानक देव जी का जन्मदिन है, यानी इस दिन गुरु नानक देव जी का जन्मदिन था। इस दिन लोग शबद कीर्तन करते हैं, जुलूस निकालते हैं, गुरुद्वारे जाते हैं। प्रश्न पाँच देखिए, होली का त्योहार कैसे मनाया जाता है? ये तो आपको पता ही होगा कि होली का त्योहार रंगों का त्योहार है। लोग इस दिन एक दूसरे को रंग लगाते हैं, पिचकारियों से पानी डालते हैं और खूब नाचते गाते हैं।
प्रश्न छः, क्रिसमस क्यों मनाया जाता है? यह कैसे मनाया जाता है? बच्चों, क्रिसमस ईसा मसीह का जन्मदिन है। इस दिन लोग घरों और गिरजाघरों को सजाते हैं। गिरजाघर का मतलब होता है चर्च। एक दूसरे को उपहार देते हैं, क्रिसमस ट्री और सांता क्लॉज बनाते हैं। अब प्रश्न सात में देखिए, यहाँ पर आपको अपने मनपसंद त्योहार का चित्र बनाना है। मेरा मनपसंद त्योहार होली है तो मैंने होली का चित्र यहाँ पर बना दिया है। आप अपने पसंद के त्योहार का चित्र यहाँ पर बनाएंगे। यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट खत्म होती है। अन्य विषयों की वर्कशीट के उत्तर के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें।